तो यहां पर हमें बताय हुए है कि डिफरेंट डिफरेंट आइपस के सबस्तांसस लिए और उनकी सौलीबिल्टी कैसे है डिफरेंट तेम्परेचर पर तरीकी का टेबल दिख रहा है आपको जहां पर सारे अलग-अलग elements की उन्होंने हमें solubility बिताई हुए अलग-अलग temperature पे आप देख सकते हैं 283 Kelvin पे 21 है 293 Kelvin पे 32 है तो जितना temperature बढ़ता जा रहा है तो आप देख रहे हैं solubility भी बढ़ती जा रही है हर एक case में ही ऐसा हो रहा है तो देखते हैं क्या हमसे question किया जा रहा है यहां पे चार parts पूछे गए हैं पहला पूछा किया है what mass of potassium nitrate would be needed to produce a saturated solution of potassium nitrate in 50 grams of water तो हमें 50 gram of water दिया जाएगा और हमसे बोला जा रहा है कि कितना potassium nitrate उस mass का dissolve हो सकता है तो सबसे पहले तो हम देखते हैं 313 Kelvin पे कितना है 313 Kelvin पे potassium nitrate 62 है तो 62 gram मतलब 100 gram में dissolve हो सकता है 100 gram of water में 62 gram dissolvable है ठीक है हमें निकालना किसका है 50 gram का तो सबसे पहले हम लिख लेते हैं for 100 gram 100 gram of water में कितना हो जाएगा यह 62 gram potassium nitrate अगर हमें 50 gram का निकालना है तो हमें क्या करना पड़ेगा 50 से multiply करना पड़ेगा और हमें क्या बोला जा रहे है कि total amount कितना है 100 gram 100 gram of water है जिसको आपने use करना है तो अब हम इसको reduce कर लेंगे और हमें value मिल जाएगी 1 by 2 की 62 का आदा कितना होता है 31 gram तो 31 gram हमें potassium nitrate चाहिए होगा जो saturate कर देगा solution को in 50 grams of water में राइक तो लेट्स दू बी पार्ट नौ बी पार्ट सेज प्रग्या मेक्स अ साचुरेटर्ट सोल्यूशन अफ पोटाशियम ग्लोराइड in water at 353 Kelvin and leaves the solution to cool at room temperature what would she observes as the solution cools तो पहले हम देखते हैं कि potassium chloride का information क्या है potassium chloride की 353 Kelvin पे तो potassium chloride आपका third number पे है और यहाँ पे यह देखो कि 54 gram solubility है उसकी potassium chloride की 353 Kelvin पे ठीक है अब उन्होंने हमें बोला है कि आपको बताना है कि क्या होगा जब उसको वो room temperature पे छोड़ देंगे तो room temperature पे आप देखो कि कितना है it is 35 gram है तो अब 35 gram solubility है अगर room temperature पे तो हम क्या करेंगे इन दोनों को minus कर देंगे क्योंकि solution क्या हो रहा है cool हो रहा है और जितना आप रख दोगे उसको थोड़ी देर के लिए तो वो क्या करेगा अपने आपको precipitate की form में बना लेगा तो हमारे पास 54 gram तो था 343 galvin पे और जैसे ही आप उसको room temperature पे छोड़ दोगे तो आपका जो solution है वो कितना बच जाएगा it will be 19 gram so 19 gram will precipitate out as insoluble salt okay let's do C part now C part says find the solubility of each salt at 293 galvin हमें सब की 293 galvin पे solubility बतानी है तो पहले वाले की थी 32 gram मेरे पास table है उसमें से बता रहे हूं मैं आपको 36 gram, तीसरे की 35 gram और चौथे की 37 gram तो इन सब की solubility लिखनी थी बस हमें हमें table में पढ़ना था कि 293 galvin पे कितनी solubility है अब उन्होंने हमसे बूचे which salt has the highest solubility at this temperature तो आप देख सकते हो सबसे जादा किस की है लास्ट वाले की है और लास्ट वाला आपका कौन सा था ammonium chloride let's do next one, last part is there what is the effect of change of temperature on the solubility of a salt तो आप देख सकते थे कि मैंने पहली बता दिया था आपको कि जितना जादा temperature होता जा रहा है उतनी ही जादा हमारी solubility बढ़ती जा रही है तो इससे आपको क्या समझाता है that temperature is directly proportional to solubility जितना आप इंक्रीज करोगे उतना solubility भी इंक्रीज करेगी so this is how you answer four parts of this question thank you for watching we will do question number four in the next video thank you